नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। मैं करुणा आज ये वीडियो लेकर आई हूँ ट्वेल्थ क्लास के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए। बेटा, हम आपके सेकेंड टर्म के सिलेबस का लास्ट चैप्टर आज इस वीडियो में पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों की मूर्तियाँ। इससे पहले हम समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र और छापा चित्र पढ़ चुके हैं। बेटा, कुछ की बुक में ये चैप्टर नंबर थर्टीन है एंड कुछ की बुक में ये चैप्टर नंबर फोर्टीन है, जिन्होंने न्यू प्रिंट की बुक ये ली है। तो बेटा, मैंने आ, पहले मैं आपको बता दूं कि चित्र और छापा चित्र में क्या अंतर होता है। तो बेटा, चित्र एक बार में एक ही बनता है, लेकिन छापा प्रिंट क्या होता है, उसके लिए पहले एक स्टेंसिल तैयार किया जाता है और उस स्टेंसिल की मदद से जितने भी चाहें प्रिंट्स लिए जा सकते हैं जब तक कि वो स्टेंसिल ख़राब ना हो जाए। अब बात कर लेते हैं चित्र और मूर्ति में क्या डिफरेंस होता है बच्चे। तो चित्र आपका द्विआयामी यानी कि टू डी शेप में होता है और मूर्ति आपकी थ्री डी शेप में होती है, यानी कि उसके अंदर तीनों आयाम होते हैं, लंबाई, चौड़ाई और उसकी मोटाई। देखो बेटा, हम चित्र को नहीं उठा सकते, मतलब हम सिर्फ चित्र को देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, लेकिन हम चित्र को ऐसे हाथ से पकड़ के उठा नहीं सकते। लेकिन क्या है कि मूर्ति को हम देख भी सकते हैं चारों तरफ से, उसको महसूस भी कर सकते हैं और उसको चारों तरफ से छू भी सकते हैं, और अगर वो हल्की है तो उसको उठा भी सकते हैं। अब आप लोग कहोगे कि हम तो चित्र उठा लेते हैं, है ना, लेकिन अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें तो आप चित्र को नहीं उठाते हो, आपने वो चित्र जिस पर बनाया होता है आप उसको उठाते हो, ठीक है। अगर आपने वो शीट पे बनाया है तो आप शीट उठाओगे, आपने अगर वो किसी कैनवास पे बनाया है तो आप कैनवास को उठाओगे, है ना। गत्ते पर बनाया है तो गत्ते को उठाओगे, क्योंकि उन चीज़ों की अपनी मोटाई होती है। चित्र टू डी शेप में होता है, उसकी अपनी कोई ऊंचाई या मोटाई नहीं होती। तो ये था डिफरेंस चित्र और मूर्ति में बेटा। अब हम देखेंगे कि मूर्तियाँ हम बना किस किस चीज़ से सकते हैं। तो कुछ तो यहाँ आपको दिए ही हुए हैं कि आप पत्थर से बना सकते हो, धातु से, लकड़ी से, मोम से, मिट्टी से, है ना। इसके अलावा भी और बहुत सारे पदार्थ हैं। हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे कि हम बहुत से पदार्थों से मूर्तियों का निर्माण कर सकते हैं, जिसमें से कुछ आपको यहाँ पर देखने मिल गई हैं। तो आ, करते क्या है, मूर्तियों में भी वही चित्रकार अपनी भावनाओं को व्यक्त करता है, जैसे चित्र में करता है वैसे मूर्तिकार मूर्तियों में करता है। तो आपके सिलेबस में जो मूर्तियाँ आपके अध्ययन के लिए दी गई हैं वो है सबसे पहला श्रम की विजय। तो इस मूर्ति शिल्प को देख लीजिए, देखो कितना सुंदर मूर्ति शिल्प है ये। तो इस मूर्ति शिल्प को अगर आप देखोगे तो इसके अंदर चार मजदूर हैं जो अपनी मेहनत से यानी कि शारीरिक श्रम से किसी बड़े से पत्थर को ढकेलने का प्रयास कर रहे हैं, और किस चीज़ से ढकेल रहे हैं, वो भी मोटी लकड़ी की बल्लियों से।
चित्र को अगर हम देखेंगे तो चित्रकार ने इन सभी मजदूरों को सिर्फ एक छोटा सा कपड़ा शरीर के नीचे, जिसको हम लंगोट या लुंगी कह सकते हैं, पहनाया हुआ है। बाकी उसने इन मजदूरों को शरीर पर कोई कपड़ा नहीं पहनाया है, जिससे कि हम देख सकें कि श्रम करते हुए इन मजदूरों के शरीर पर क्या परिवर्तन हो रहा है। मतलब इनकी जो मांसपेशियां इतने यथार्थवादी तरीके से यहाँ पर देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी जी ने दिखाई हैं। आप में एक बहुत अद्भुत एक मूर्ति शिल्प है ये। और बेटा मैं इस मूर्ति शिल्प के आप बारे में थोड़ा सा आपको बताती हूँ। तो ये मूर्ति शिल्प एक ही तरह के दो मूर्ति शिल्प हैं जो देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी जी ने बनाए हैं, जिसमें कि एक जो मेन मूर्ति शिल्प है, यानी कि जो उन्होंने पहले बनाया है, वो रखा हुआ है मेरीन बीच, चेन्नई के समुद्र तट पर, यानी कि मेरीन बीच पर वो इन्होंने बना रखा है। और फिर उसके बाद दूसरा जो ये मूर्ति शिल्प है उसकी स्थापना या उसको बनाया है उन्होंने राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली के गेट के सामने। मतलब जब हम एंटर करेंगे तो हमें ये मूर्ति शिल्प वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा सा और बारीकी जान लेते हैं इस मूर्ति शिल्प के बारे में। तो श्रम की विजय मूर्ति शिल्प देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी जी का है। कांस्य और सीमेंट धातु से इस मूर्ति शिल्प को उन्होंने बनाया है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में हम इसको देख सकते हैं। समकालीन आधुनिक दौर का ये मूर्ति शिल्प है और उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इस मूर्ति शिल्प का निर्माण किया है। तो अपने मूल रूप में इस मूर्ति को, यानी कि जो पहला मूर्ति शिल्प है उन्नीस सौ चौवन में मद्रास के समुद्र के तट पर कांस्य और सीमेंट के संयोजन से देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी ने इसको बनाया और इसकी एक प्रतिकृति नई दिल्ली के राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय जयपुर हाउस नई दिल्ली के मुख्य द्वार पर स्थापित की गई है। मूर्तिकार ने इस मूर्ति में परिश्रमी श्रमिकों को श्रम के विजय के रूप में दिखाया है। समूह में कार्यरत चारों श्रमिक को अलग-अलग मुद्राओं में एक विशाल चट्टान को लकड़ी की बल्लियों की सहायता से हटाने का प्रयास करते हुए दिखाया गया है। परिणाम स्वरूप मूर्तिकार ने श्रमिकों की मांसपेशियों पर पड़ने वाले प्रभाव, संकुचन एवं विस्तार को उनकी संपूर्ण शारीरिक संरचना के साथ खूबसूरती से प्रकट किया है। इसके लिए उनके शरीर को वस्त्रविहीन दिखाना विषय के अनुकूल है। अतः केवल कमर के नीचे छोटी लुंगी व सिर को कपड़े से ढका हुआ दिखाया गया है। अतः ये श्रमिक अपने कार्य को सफलतापूर्वक करने में सफल होते हैं और यही क्षण इस मूर्ति की मूल भावना श्रम की विजय को दर्शाता है। तो दोस्तों ये था मूर्ति शिल्प का विवेचन। अब जान लेते हैं एक बार देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी जी के बारे में। तो देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी का जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे में रंगपुर में, और रंगपुर पड़ता है बांग्लादेश में। इन्होंने जो अपनी आरंभिक कला शिक्षा है वो अवनींद्रनाथ टैगोर से सीखी, यानी कि ये बंगाल शैली के कलाकार रह चुके हैं, अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य भी रह चुके हैं।
और लेकिन इनको पसंद नहीं आया पौराणिक विषयों पर चित्र बनाना, उससे ये ऊबने लगे, नीरस होने लगे। तो इस वजह से इन्होंने अपने चित्रों में जगह दी किसको? पुरुषों को, स्त्रियों को और मजदूर लोगों को, ठीक है। और इसके बाद फिर इन्होंने मूर्ति शिल्प मतलब मूर्ति बनाना स्टार्ट किया। और इन्होंने अपनी मूर्ति शिल्पों में श्रमिकों की मांसपेशियों को दिखाने में विशेषता प्राप्त की, ठीक है। देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी को ललित कला अकादमी दिल्ली का अध्यक्ष बनाया गया। ये दिल्ली के अध्यक्ष भी रह चुके हैं ललित कला अकादमी के। टोक्यो में यूनेस्को आर्ट सेमिनार का निर्देशक इनको बनाया गया। रविंद्र भारती विश्वविद्यालय से इनको डीलिट की उपाधि फिर प्रदान की गई। भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया। तो दोस्तों अभी पहले आ गया है एक वर्ड पद्म भूषण। मैंने शायद पहले भी आपको बताया होगा किसी वीडियो में कि कला के क्षेत्र में तीन सम्मान भारतीय सरकार के द्वारा दिए जाते हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण। सबसे छोटे क्रम में आता है पद्मश्री, फिर उसके बाद पद्म भूषण, और कला के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ सम्मान होता है पद्म विभूषण। अब हम जान लेते हैं इनके कुछ चित्रों को। तो वो है Lepcha girl, green and gold, Nirvana, Brijen, Durga Puja, ठीक है। ये इनके द्वारा निर्मित कुछ अन्य कृतियां हैं जिसमें इन्होंने अलग-अलग माध्यमों में प्रयोग किया है और इनको बनाया है। तो बेटा ये थे देवी_प्रसाद_रॉय_चौधरी और ये था उनका मूर्तिशिल्प श्रम की विजय। तो बेटा आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें।